Hello friend, welcome to FRIENDS@PREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूं एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं class 9 maths exercise 7.2। इस एक्सरसाइज का ये है सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 4 तक कंप्लीट किया था। उम्मीद करता हूं आपने इसका फर्स्ट पार्ट जरूर देखा होगा। अगर आपने प्रीवियस कोई भी वीडियो मिस कर दिया है तो चैनल FRIENDS@PREPARATION के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके class 9 maths प्लेलिस्ट में आप सारी वीडियो आप प्रीवियस की देख सकते हैं। यानी आपने अगर फर्स्ट पार्ट भी मिस किया है वो भी देख सकते हैं। इसके अलावा अब तक जितने भी वीडियो मैंने आपके लिए अपलोड किए हैं वो सारी वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। अभी हम लोग करने जा रहे हैं 7.2 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट। ठीक है, तो चलो ये स्क्रीन पर आपको ये डायग्राम गिवन है और उसके बेसिस पे ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5। इसे एक बार रीड करते हैं, समझते हैं इस क्वेश्चन को और उसके बाद इसे सॉल्व करते हैं। ABC and DBC are two isosceles triangle on the same base BC. See figure 7.33, so that angle ABD is equal to angle ACD. अब ये जो डायग्राम आपको गिवन है ये आपकी एनसीईआरटी बुक से ही डायग्राम है और जो कि 7.33 आपको बोला जा रहा है। इस डायग्राम के अंदर आप ध्यान से देखेंगे तो आपके पास एबीसी यानी एबीसी यानी कि अपर ट्राइंगल जो आपको दिखाई दे रहा है ये वाला ट्राइंगल और नीचे जो बिलो में आपको ट्राइंगल दिखाई दे रहा है यानी कि ट्राइंगल डीबीसी, ये दोनों के दोनों आइसोलेस ट्राइंगल है। आइसोलेस ट्राइंगल का मतलब ये हुआ कि आपके पास इस ट्राइंगल के अंदर टू साइड्स इक्वल होगी। जैसे पहले हम बात कर लेते हैं एबीसी ट्राइंगल के अंदर, तो यहाँ पे आपके पास ये एबी और एक एसी ये इक्वल है आपके पास, और उसके बाद नीचे वाला बॉटम में जो ट्राइंगल आपके पास है डीबीसी, डीबीसी के अंदर आपके पास बीडी और उसके अलावा डीसी, ये इक्वल साइड्स हैं इसके पास। ठीक है, ये वाली साइड और ये वाली साइड दोनों इक्वल है। और क्वेश्चन में आपको ये प्रूफ करने के लिए बोला जा रहा है कि जो एंगल क्रिएट हो रहा है एंगल एबीडी, ठीक है, यानी कि एबीडी यानी ये कंबाइंड एंगल ये वाला, और इसके अलावा आपको बोला जा रहा है एंगल एसीडी यानी ये वाला एंगल, ये दोनों हमें एंगल इक्वल प्रूव करना है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप एक क्वेश्चन को नोट कर लो, उसके बाद इस डायग्राम को ड्रॉ कर लो। इस डायग्राम के अंदर थोड़ा सा हम कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। यहां से मैंने इसे एक डॉटेड लाइन से इसे ड्रॉ कर लिया। जब आप इसे ड्रॉ करोगे तो ये आपके पास ए बी डी, ठीक है, ए बी डी आपके पास एक ट्राइंगल क्रिएट हो गया। इसके अलावा आपके पास ए डी सी ये भी आपके पास एक ट्राइंगल क्रिएट हो गया। यानी कि ये टू डिफरेंट डिफरेंट ट्राइंगल जो आपको दिख रहे हैं, अगर इनको मैं कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दूं तो मैं कह सकता हूं कि एंगल बी और ये एंगल सी यानी एंगल ए बी डी और एंगल ए सी डी इक्वल हो जाएंगे। ठीक है, तो चलो इसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन को नोट करोगे और ये डायग्राम ड्रॉ करोगे, और ड्रॉ करने के बाद क्वेश्चन का सोल्यूशन आप इस तरह से कर सकते हो। In triangle A D B and triangle A डी सी, ठीक है, ये दोनों ट्राइंगल मैंने ले लिए। इसमें फर्स्ट कंडीशन आपके पास ये एडी जो साइड आपको दिख रही है ये कॉमन साइड है, यानी कि फर्स्ट ट्राइंगल के अंदर यानी एबीडी के अंदर भी है, और जो सेकंड ट्राइंगल है एडीसी दोनों के अंदर ये कॉमन पार्ट है। तो आप इसे मेंशन कर सकते हैं AD is equal to AD, ठीक है, और ब्रैकेट में आप इसका रीजन लिख दोगे कॉमन साइड, ठीक है। तो आपने ये मेंशन कर दिया कॉमन साइड। उसके बाद नेक्स्ट थिंग्स हमें और आइडेंटिफाई करनी होगी। क्वेश्चन के अंदर आपको गिवन है कि ये ए बी और ये ए सी ये इक्वल है। इक्वल इसलिए है क्योंकि आपको बोला गया कि triangle A B C isosceles triangle है, तो इसके जो साइड्स बन के आ रहे हैं यानी कि साइड ए बी और ए सी ये भी इक्वल हो जाएंगे। तो आप ये मेंशन कर सकते हो A B is equal to A C और ब्रैकेट में आप लिख दोगे गिवन कि ये आपको क्वेश्चन के अंदर गिवन है। इसके अलावा थर्ड कंडीशन आप ये देख सकते हो, नीचे जो बॉटम में ट्राइंगल क्रिएट हो रहा है ट्राइंगल डीबीसी, इसके अंदर साइड बीडी और साइड ये डीसी ये आपको इक्वल गिवन थे, ठीक है। तो हम इस ट्राइंगल के अंदर इसे यूज कर सकते हैं कि फर्स्ट वाले में जो आपके पास ये जो बीडी बन के आ रहा है, ठीक है, ये बीडी और इसके अलावा इसके अंदर जो आपके पास सीडी बन के आ रहा है ये दो, ये दोनों के अंदर इक्वल हो जाएंगे। और ब्रैकेट में आप मेंशन कर सकते हो इसे भी, ये आपको क्वेश्चन के अंदर ही गिवन है, तो यहाँ आप मेंशन कर दोगे गिवन, यानी कि थ्री कंडीशन चाहिए थे हमें और तीनों कंडीशन जब हमें मिल जाते हैं तो हम लिख सकते हैं कि therefore triangle A D B is congruent to triangle A D C, ठीक है, आपने कॉन्ग्रेंट इसे प्रूफ कर दिया और कंडीशन आप लिख सकते हो by side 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 congruence, congruence criteria. इस criteria के थ्रू आपने इसे कॉन्ग्रेंट प्रूफ कर दिया। तो जब आपने इसे कॉन्ग्रेंट प्रूफ कर दिया तो जो इसके थ्रू एंगल क्रिएट हो रहे हैं एंगल ए बी डी, यानी ए बी डी का मतलब है ये वाला एंगल, और इसके में इक्वल हो जाएगा एंगल ए सी डी, और ब्रैकेट में आप रीजन लिख सकते हो बाय सीपीसीटी, ठीक है। तो आपने इस क्वेश्चन में जो आपको प्रूफ करने के लिए बोला गया था कि इन दोनों एंगल को आपको इक्वल प्रूफ करना है, वो आपने इक्वल प्रूफ कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आपका क्वेश्चन नंबर 5 कंप्लीट हो जाता है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। जब समझ में आ जाता है तो वीडियो को लाइक जरूर किया करो। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन, और इसमें जो डायग्राम आपको गिवन है इस डायग्राम को पहले एक बार ध्यान से देखेंगे और इस डायग्राम में जो इंफॉर्मेशन गिवन है अब उसे पढ़ लेते हैं। Triangle ABC, ABC means A B C is a isosceles triangle in which AB is equal to AC, यानी ये आपके पास एबी है और ये आपके पास एसी है, ये आपको इक्वल गिवन है, ठीक है। फर्दर आपको बोला गया side BA is produce to D, अब जो साइड बी ए है इसे फर्दर प्रोड्यूस कर दिया गया, आगे एक्सटेंड कर दिया गया, ठीक है, पॉइंट डी तक, ठीक है, जैसे ये आगे क्रिएट हो रहा है, such that AD is equal to AB, और इस तरह से किए इसे आगे बढ़ाया गया, प्रोड्यूस किया गया, तो ये आपके पास ये जो साइड बन के आ रहा है एडी, ठीक है, ये वाला, और जो एबी है, ये दोनों भी इक्वल है, यानी पहले ये दोनों इक्वल दे रखे थे, अब ये दोनों भी आपको इक्वल गिवन है, ठीक है, जो कि आपके इस फिगर 7.34 में है, जिस डायग्राम को आप देख रहे हो। अब क्वेश्चन में ये बोला जा रहा है कि एंगल BCD, मतलब BCD का मतलब है ये पूरा complete angle is a right angle, ये आपको शो करना है, ये आपको प्रूफ करना है। देखो अब थोड़ा सा हम लोग यूज कर लेते हैं कि आपने थ्योरम 7.2 और 7.3 आपने जरूर इसे पढ़ा होगा, ठीक है। मैंने इसके फर्स्ट पार्ट में 7.2 एक्सरसाइज की जो फर्स्ट वीडियो थी, ठीक है, उसके अंदर मैंने आपको थ्योरम 7.2 और 7.3 अच्छे से एक्सप्लेन किया था। अगर आपने ये वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको पहले सजेस्ट करूंगा कि आप ये वाली फर्स्ट पार्ट की वीडियो जरूर देखो ताकि आपको थ्योरम्स क्लियर हो सके, क्योंकि मैथ्स में ज्योमेट्री के अंदर अगर आपको थ्योरम्स क्लियर हैं तो आप इस क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। अब देखो उस थ्योरम को यूज करके हम लोग ये बोल सकते हैं कि आइसोसेलेस ट्राइंगल के अंदर अगर आपके पास साइड्स इक्वल है, देखो पेयर ऑफ साइड्स इक्वल है, तो इसके साथ जो एंगल क्रिएट हो रहा है, जैसे ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये भी क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन के सोल्यूशन में ये बात मेंशन भी कर सकते हो कि when AB is equal to AC, then we can write angle B is equal to angle C, ठीक है, ये हम लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आप ये लिख सकते हो कि आपके पास जैसे ये इक्वल था, ये भी इक्वल है, ठीक है, यानी कि आपके पास ए बी इक्वल है तो ए सी इक्वल है, और ए बी किसके इक्वल है, ए डी के इक्वल है, यानी कि तीनों के तीनों साइड इक्वल है, ठीक है, यानी कि ए डी भी इक्वल है आपके पास है और ए सी भी इक्वल है। तो ये दोनों साइड इक्वल हो गए तो ये जो एंगल क्रिएट हो रहा है, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये भी इक्वल हो जाएंगे, यानी यहाँ पे थ्री साइड्स इक्वल है। इट मीन्स ये हुआ इनके थ्रू जो भी पेयर्स में एंगल्स क्रिएट होंगे, जैसे ये दोनों एंगल इक्वल हो गए और ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएंगे, तो हम इसे अज्यूम करके चल सकते हैं इस वाले एंगल को एक्स, ठीक है। अगर मैंने इसे एक्स अज्यूम किया तो ये इसके इक्वल है, ये भी एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब ये वाली साइड और ये वाली साइड भी इक्वल है, ठीक है, ये दोनों साइड इक्वल है आपके पास, ये वाली साइड और ये वाली साइड भी इक्वल है, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो ये वाली साइड अगर इक्वल है और ये वाली साइड भी इक्वल है तो इसे भी आप एक्स अज्यूम करके चल सकते हो और इसे भी आप एक्स अज्यूम करके चल सकते हो, ठीक है। तो यानी कि ये चारों साइड, ये तीनों साइड के थ्रू जो एंगल्स क्रिएट हो रहे हैं ये सबके सब एक्स ले सकते हो। अगर मुझे ये वाला एंगल और ये वाला एंगल पता लग जाए तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना मेरे लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। तो हम ऐसा करते हैं, इस एंगल को भी हम एक नाम रख लेते हैं, इस एंगल का नाम 1 रख लेते हैं और इस वाले एंगल का नाम मैं 2 रख लेता हूं अपने क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से मैंने सारे एंगल्स को कुछ ना कुछ नाम दे दिया। अब ये इक्वल थे इसलिए मैंने एक्स एक्स रख दिया, और जो मुझे वैल्यू नहीं पता लग रही है तो मैंने इनका नाम क्या रख दिया, एंगल 1 एंगल 2 रख दिया। अब क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अभी तक आपको ये डायग्राम अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब जो गिवन है आपके पास, कि गिवन आपके पास है कि A B is equal to A C, ठीक है। तो आप लिख, लिख सकते हो देयरफॉर। अब ए बी और ए सी के इक्वल, अब यहाँ पे आपके पास जो एंगल क्रिएट हो रहा है एंगल बी, ठीक है, ये वाला एंगल, तो ये भी इक्वल हो जाएगा। तो इसे आप मेंशन कर सकते हो angle A B C is equal to angle A C B, और दोनों की वैल्यू मैंने क्या कंसीडर कर ली, एक्स कंसीडर कर ली, ठीक है, ये हो गया। उसके अलावा आपके पास जो साइड गिवन है, साइड नेक्स्ट साइड आपके पास ए सी, ठीक है, ए सी साइड गिवन है, ये वाली, ठीक है, ये वाली जो साइड है ये भी इक्वल हो जाएगी, क्योंकि ये इक्वल है तो ये भी इक्वल हो गई। और यहाँ पे फर्दर आपको यहाँ बोला भी गया था इस क्वेश्चन के अंदर कि एडी, ठीक है, एडी की इक्वल है आपके पास ए बी के, ठीक है, ये एडी वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, ये सबके सब क्या है, इक्वल आपको ऑलरेडी गिवन है। तो आप इस क्वेश्चन के अंदर इसे ऐसे भी लिख सकते हो कि जो एसी वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, ये किसके इक्वल हो जाएगा, एसी इक्वल हो जाएगा आपके पास एडी के, ठीक है। जब एसी और एडी आपके पास इक्वल है, ठीक है, तो इसे आप मेंशन कर सकते हो कि इसके थ्रू जो एंगल क्रिएट हो रहे हैं, ठीक है, क्योंकि आपके पास ये A B is equal to A C, ठीक है, इसे फर्दर आप लिख सकते हो यहाँ पे आपके पास A B is equal to A C और A C is equal to A D, ठीक है, और इसके अलावा ये जो तीनों साइड्स हैं तीनों इक्वल थी, तो मैंने यहाँ पे ऐसे लिख दिया कि A C is equal to A D. तो जो एंगल क्रिएट हो रहे हैं आपके पास, ठीक है, ये सी वाला जो एंगल ये है, इसे लिख लेते हैं पहले कि एंगल ए सी डी, ठीक है, ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा, एंगल ए डी सी के इक्वल होगा, यानी कि ये दोनों एक्स एक्स जो मैंने कंसीडर कर लिए, और इसकी भी वैल्यू क्या है, एक्स है, ठीक है, हमने याद रखने के लिए इनकी वैल्यू को एक्स एक्स रख लिया। अब देखो मुझे अगर एंगल 1 और 2 की वैल्यू पता लग जाए तो क्वेश्चन को मैं सॉल्व कर पाऊंगा। तो पहले हम करते हैं ऐसा एंगल 1 के निकालने के लिए। तो आप जरा ध्यान से देखो कि एंगल 1 की वैल्यू अगर मुझे निकालनी है तो मैं लिखूंगा इन ट्राइंगल ए बी सी, ठीक है, ए बी सी में आप ये लिख सकते हो कि जो आपके पास एंगल 1 प्लस, ठीक है, ये दोनों एंगल एक्स और एक्स, मैं डायरेक्ट इनकी वैल्यू रख देता हूं, इनका नाम रख देता हूं, एक्स एक्स ही रख देता हूं, ठीक है, ताकि आपको ध्यान रहे डायग्राम को देख के ये बी एंगल है, इसकी जगह मैंने एक्स रख दिया, और ये जो सी एंगल है इसे भी एक्स रख दिया, और इन सब की वैल्यू क्या होगी, 180 डिग्री के इक्वल होगा, क्योंकि ये आपके पास ये Triangles के, ट्राइंगल के सारे एंगल है। तो एंगल 1 निकालना हो मुझे तो एंगल 1 की वैल्यू आपके पास हो जाएगी कि 180। अब देखो ये एक्स एक्स है, ये क्या हो जाएंगे, टू एक्स हो जाएंगे। टू एक्स जो इधर प्लस में होंगे, अगर मैं साइड चेंज करूंगा तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस टू एक्स हो जाएगी। मैंने एक ही स्टेप में सारा काम कर लिया, यानी एक्स एक्स को प्लस कर लिया, साइड चेंज कर दिया तो माइनस में आ गया ये टू एक्स, यानी कि एंगल 1 की वैल्यू मैंने निकाल ली, ठीक है। अब देखो दूसरे ट्राइंगल के अंदर, तो मैं यही मेंशन कर देता हूं इन ट्राइंगल ए सी डी, ठीक है। अब दूसरे ट्राइंगल के अंदर देखते हैं, ए सी ए बी सी के अंदर आप क्या लेकर चुके हो, अब ऐसे करते हैं ट्राइंगल ए डी सी ले लेते हैं, तो मैं लिख लेता हूं ट्राइंगल ए डी सी, ठीक है। यहाँ पे जो एंगल 2 क्रिएट हो रहा है, ये एंगल 2 ये वाला और ये एंगल डी और सी, ठीक है, डी और सी की जगह मैं एक्स और एक्स रख लेता हूं और इन सब की वैल्यू भी क्या होगी, 180 के इक्वल हो जाएगी, क्योंकि तीनों एंगल किसके हैं, इंटीरियर एंगल ऑफ ट्राइंगल है, तो इन सब का सम भी 180 के इक्वल होगा। अब अगर एंगल 2 की वैल्यू अगर मुझे कैलकुलेट करनी है तो मैं क्या करूंगा, 180 में से ये एक्स और एक्स माइनस कर दूंगा, एक्स और एक्स प्लस करोगे 2x हो जाएगा, साइड चेंज करोगे तो ये आपके पास माइनस टू एक्स आ जाएगा, ठीक है, ये आपके पास आ गया। इसे मैं इक्वेशन 1 कंसीडर कर लेता हूं एंगल 1 वाले को, और इसे मैं इक्वेशन 2 कंसीडर कर लेता हूं, ठीक है। अब फर्दर यहां करता हूं बाय एडिंग 1 एंड 2, अब ये फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन जो आपके पास है इनको ऐड कर लो, तो आपके पास ये हो जाएगा एंगल 1 प्लस एंगल 2, ठीक है, ये हो गया लेफ्ट साइड में, और राइट साइड में आपके पास हो जाएगा 180 माइनस टू एक्स और उसके बाद 180 माइनस टू एक्स, ठीक है। अब एंगल 1 एंड 1 अगर आप ध्यान से देखोगे, एंगल 1 एंड 1 इन दोनों का सम क्या होगा, ये 180 हो जाएगा, क्योंकि ये लीनियर पेयर ऑफ इक्वेशन बन रहे हैं आपके पास, यानी कि एंगल 1 प्लस 1, 1 और 2 इन दोनों का अगर मैं सम करूंगा तो ये 180 के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि ये एक ही लाइन के ऊपर है कि pair of linear pair of angles create हो रहे हैं, तो इसकी जगह मैं क्या रख सकता हूं, 180 रख सकता हूं। तो मैं इन दोनों को कंबाइंड, इन दोनों की वैल्यू यहाँ पे 180 रख लेता हूं, ठीक है, हो गया। अच्छा, उसके बाद ये जो आपने इसकी वैल्यू निकाल ली, ठीक है, इन सब की वैल्यू निकाल ली, तो अब यहाँ पे आप इस तरह रख सकते हैं कि जो वैल्यू आपके पास इधर है 180 प्लस 180, ये आपके पास क्या हो जाएगा, 360 हो जाएगा, और ये आपके पास जो क्रिएट है ये 2x है और माइनस टू एक्स है, ये आपके पास क्या हो जाएगा, 4x हो गया आपके पास, ठीक है। अब यहां से x की वैल्यू अगर मैं फाइंड आउट करूं तो ये मेरे पास इधर साइड चेंज कर लेता हूं, इधर मैं 4x लिख लेता हूं और इधर मैं लिख लेता हूं 360 माइनस 180 लिख लेता हूं, ठीक है। दिस इंप्लाइज फर्दर अगर आगे सॉल्व करूं तो x की वैल्यू अगर मुझे निकालना हो तो इस 360 में से 180 माइनस कर लूंगा, तो जो मेरे पास क्या आएगा 180 आ जाएगा। अब ये जो 4 मल्टीप्लाई में था इधर ये डिवाइड में आ जाएगा, ठीक है। जब आप इसे 4 से डिवाइड करोगे तो आपके पास इसकी वैल्यू आ जाएगी 45, ठीक है, ये आपके पास क्या आ गया, 45 आ गया। अच्छा, अब इस क्वेश्चन में आपको बोला गया था कि आपको कैलकुलेट करना है एंगल BCD, ठीक है। अब मैं थोड़ा यहां पे सॉल्व कर लेता हूं इसको यहां पे, ठीक है, ध्यान रखना। तो एंगल BCD जो है आपके पास, ठीक है, ये एंगल BCD, इसकी वैल्यू अगर मुझे निकालनी हो तो ये कि ये जो वैल्यू आएगी आपके पास, ये दोनों एंगल यानी ये वाला एंगल और ये वाला इसके एंगल के इक्वल आएगी, यानी एंगल ए सी बी, ठीक है, एंगल ए सी बी प्लस में आप लिख सकते हो एंगल ए C D, इन दोनों को प्लस करेंगे तो हमारे पास ये वैल्यू आएगी, है ना। इन दोनों को अगर मुझे निकालना हो, अच्छा इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू दोनों की वैल्यू क्या क्या है, एक्स एक्स है, तो मैं इसे यहाँ पे फर्दर इधर लिख सकता हूं इसकी वैल्यू कि एंगल बी सी डी, ठीक है, तो इसे एक्स प्लस एक्स लिख सकता हूं और एक्स की वैल्यू आप ऑलरेडी निकाल चुके हो 45, तो आप यहां पर लिख सकते हो कि angle B C D is equal to 45 plus 45, ठीक है, तो ये आपके पास इसकी वैल्यू कितनी आ गई, एंगल बी सी डी की वैल्यू आपके पास 90 डिग्री आ गई, ठीक है। अब जब ये आपके पास 90 डिग्री आ गया तो आप ये कह सकते हो ये जो आपके पास एंगल पूछा गया बीसीडी राइट एंगल प्रूफ करना था, आपने इसे प्रूफ कर दिया, तो देयरफॉर आप यहां पे लिख सकते हो कि ये जो एंगल आपके पास है, ठीक है, इस एंगल यानी कि angle B C D is right angle, ठीक है, ये आपके पास राइट एंगल हो गया क्योंकि इनकी वैल्यू आपने कैलकुलेट कर लिया, इनकी वैल्यू 90 डिग्री आ गई, तो आप कह सकते हो कि ये राइट एंगल है। इस क्वेश्चन को मैंने यहां से स्टार्ट किया था, फिर उसके बाद आपको समझाने के लिए फिर मैंने यहां पे नोट किया और उसके बाद इधर सॉल्व किया मैंने, ठीक है। तो आपको ये कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए नोट करने में, कुछ इस तरह से मैं एक लाइन मार्क कर देता हूं ताकि आपको प्रॉब्लम नहीं हो। पहले इधर सॉल्व किया, फिर इधर किया, फिर उसके बाद इधर किया और फाइनली हमारे पास आंसर आ गया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद अब हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। अब सेवन क्वेश्चन में हमें डायग्राम तो गिवन नहीं है, पर डायग्राम हम खुद से भी ड्रॉ कर सकते हैं। पहले क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं। ABC is a right angle triangle in which angle A is 90 degree and AB is equal to AC. Find angle B and angle C. देखो एक डायग्राम हम ड्रॉ कर लेते हैं अपनी मर्जी से इस तरीके से, और जैसे क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन गिवन है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है, यहाँ पे हम एक एंगल ले लेते हैं ए, ठीक है, जिसकी वैल्यू क्या होगी 90 डिग्री होगी क्वेश्चन के अंदर जैसे बोला गया उसके अकॉर्डिंग। उसके बाद फर्दर जो रिमेनिंग एंगल्स हैं, इधर इसको बी ले लेता हूं, इसको सी ले लेता हूं, ठीक है। अब जैसे क्वेश्चन में आपको इंफॉर्मेशन गिवन है उसी के अकॉर्डिंग से सॉल्व करना मैं स्टार्ट कर रहा हूं। पहले क्वेश्चन को नोट करेंगे, फिर इस डायग्राम को ड्रॉ करेंगे और जो जो इंफॉर्मेशन है हमारे पास इन सबको इस तरह से नोट कर लेंगे। अब यहाँ आपके पास जो गिवन है, ठीक है, उसे मेंशन कर लो कि गिवन है आपके पास angle A is equal to 90 degree, right angle है आपके पास। उसके बाद नेक्स्ट आपको ये गिवन है कि angle B is equal to angle C. देखो इस क्वेश्चन में आपको साइड इक्वल गिवन है, ठीक है, ये साइड ए बी और ए सी गिवन है। तो जब आपके पास ये गिवन है आपके पास कि A B is equal to A C, तो आप लिख सकते हो therefore angle B is equal to angle C हो जाएगा। जब आपके पास पेयर में ये साइड गिवन है, यानी कि ये आइसोलेस ट्राइंगल आपके पास हो गया। तो आइसोलेस ट्राइंगल में क्या होता है कि अगर आपके पास पेयर ऑफ साइड इक्वल होंगे तो उसके साथ जो एंगल क्रिएट होगा वो भी इक्वल होंगे। तो आप ये लिख सकते हो कि angle B is equal to angle C लिख सकते हो, ठीक है। अब देखो, अब तीनों एंगल को हम अगर हम प्लस करें, angle A plus angle B plus angle C लिखें, तो इन सब का टोटल क्या आएगा, 180 डिग्री आएगा। अब इन सब की जगह इनकी वैल्यू रख दो, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये रख सकते हो एंगल ए की वैल्यू आप 90 डिग्री रख लोगे। क्यों? क्योंकि आपको ये गिवन है कि angle A is equal to 90 degree, ये आपके पास क्या है, गिवन है, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा एंगल बी की जगह, ठीक है, बी की जगह क्या रख सकते हो, एंगल सी रख सकते हो। तो मैं यहां लिख देता हूं put angle B is equal to angle C. तो आप बी की जगह मैं सी रखूंगा तो angle C plus angle C is equal to 180 degree होगा, ठीक है। अब ये जो 90 इधर प्लस में है, इसे साइड चेंज कर लेंगे तो ये माइनस में चला जाएगा, और ये angle C plus angle C आपके पास क्या हो गया, 2 एंगल सी, और ये आपके पास 180 माइनस 90 आ जाएगा। अब उसके बाद एंगल सी की अगर वैल्यू निकालनी मुझे, ठीक है, तो मैं लिख सकता हूं पहले 180 में से 90 माइनस करूंगा तो मेरे पास 90 आ जाएगा, और ये जो 2 मल्टीप्लाई में था साइड चेंज करोगे तो ये डिवाइड में आ जाएगा। अब आपको नेक्स्ट काम ये करना है कि एंगल सी निकालने के लिए आप इस 90 को डिवाइड कर लो 2 से, ठीक है। जब आप इसे 2 से डिवाइड करोगे तो आपके पास रिजल्ट क्या आएगा, 45 आएगा, यानी एंगल सी की वैल्यू आपने फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। अब नेक्स्ट आपको निकालना है एंगल बी निकालना है, तो आप लिख सकते हो therefore angle B is equal to angle C and that is equal to 45, ठीक है। तो आप लिख सकते हो कि angle B is equal to 45, ठीक है, या फिर ऐसे कह सकते हो ये फर्स्ट इक्वेशन इसे सपोज कर लोगे तो आप कह सकते हो इन इक्वेशन, इन इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है, फर्स्ट में इस वैल्यू को पुट करोगे और इसे सॉल्व कर लोगे। यानी इस क्वेश्चन में आपको एंगल सी की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए बोला था, ठीक है, आप निकाल चुके हो 45 डिग्री, और एंगल बी की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए बोला है, ये भी आप निकाल चुके हो 45 डिग्री। तो इस तरह से आपका ये सेवन क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का, 7.2 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 8, इसे भी सॉल्व कर लेते हैं। इस क्वेश्चन में आपको इंफॉर्मेशन गिवन है और क्वेश्चन में पूछा भी जा रहा है कि so that the angles of equilateral triangle are 60 each, यानी आपके पास एक ट्राइंगल है और वो ट्राइंगल कैसा है, इक्विलेटरल ट्राइंगल है। इक्विलेटरल ट्राइंगल की फीचर्स आप ये कह सकते हो कि इसमें जितने भी एंगल्स क्रिएट होते हैं या फिर जितने भी साइड्स इक्वल इसमें क्रिएट होते हैं वो सब के सब इक्वल होते हैं। यानी आपको ये गिवन है इस क्वेश्चन के अंदर, तो आप ये मेंशन कर सकते हो A B is equal to B C and B C is equal to C A. ये तीनों के तीनों जो साइड है ये तीनों इक्वल आपको गिवन है। तो इस क्वेश्चन को आप पहले नोट करोगे, डायग्राम आपको नहीं भी गिवन है तब भी आप क्या करोगे, इस डायग्राम को ड्रॉ कर लोगे, ठीक है। अब तीनों साइड अगर इक्वल है, यानी ए बी इक्वल है बी सी के, अब बी सी किसके इक्वल है, ए सी के, ठीक है, या फिर सी ए के। तो आप ध्यान से देखो ए बी इक्वल है बी सी के, पहले इनको देखते हैं। ये ए बी है आपके पास ठीक है, और ये ए और ये बी सी इक्वल है, ठीक है। तो आपके पास ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, ये दोनों भी इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट अगर आप देखोगे, इन दोनों को ध्यान से देखोगे तो एंगल ए और एंगल बी इधर जो क्रिएट होंगे ये भी इक्वल होंगे। तो आप ये कह सकते हो कि ये जो अगर आपके पास गिवन है ये तीनों साइड इक्वल है, तो आप देयरफॉर लिख सकते हो कि, कि आपके पास angle A is equal to angle B is equal to angle C, ठीक है। आप रीजन लिख सकते हो कि by, by pair of, pair of sides equal, pair of sides equal, then opposite pair of, opposite pair of angles are equal. देखो मैंने फर्स्ट पार्ट के अंदर ही इस, इस, अ, एक्सरसाइज के फर्स्ट पार्ट में मैंने जो आपको थ्योरम करवाया था उस थ्योरम को मैं यूज कर रहा हूं इसके अंदर और कुछ नहीं। तो उसकी स्टेटमेंट एक तरह से आप ऐसे लिख सकते हो, जब आपके पास पेयर में साइड इक्वल है तो आप इसके इक्वल लिख सकते हो। वो ऐसा क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो टू साइड्स इक्वल है तो टू एंगल भी इक्वल हो जाएंगे। अब थ्री साइड्स बन रही है तो तीनों के एंगल भी इक्वल हो जाएंगे। अब हमें ये प्रूफ करना है कि ये तीनों एंगल जो है वो 60 डिग्री के होंगे, ठीक है। यहां तक करने के बाद नेक्स्ट स्टेप आप ये लिख सकते हो कि एंगल वन इन पहले मेंशन करोगे इन ट्राइंगल ए बी सी, ठीक है, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degree, ठीक है, ये हो गया आपके पास। अब ये तीनों इक्वल है तो आप यहां मेंशन कर सकते हो, पुट कर सकते हो, put angle A is equal to angle C and angle B is equal to angle C. In A और बी की वैल्यू, दोनों की वैल्यू किसमें पुट कर रहा हूं मैं, सी में पुट कर रहा हूं। तो आप यहां लिख सकते हो देयरफॉर ए की जगह क्या लिख लेंगे, एंगल सी लिख लेंगे, बी की जगह क्या लिख लेंगे, सी लिख लेंगे, और सी एज इट इज रहने दो। और ये आपके पास क्या आ गया, 180 आ गया। तो 3 टाइम्स सी है तो आप इसे प्लस करोगे तो 3 टाइम्स ये आपके एंगल सी हो जाएगा, और ये किसके इक्वल है, 180 के इक्वल है। तो एंगल सी की अगर मुझे वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो वो क्या होगा हमारे पास, 180 डिवाइड बाय 3, इट मीन्स जब इसे आप डिवाइड करोगे तो ये आपके पास 60 आ जाएगा। तो आप ये कह सकते हो कि angle C is equal to 60 degree, ठीक है। तो देयरफॉर आप लिख सकते हो कि angle A is also 60 degree, ठीक है। और उसके अलावा फर्दर आप बोल सकते हो and angle B is also equal to 60 degree, ठीक है। तो यहाँ, यहाँ पे इस क्वेश्चन के अंदर जैसे इसके बाद ना नीचे वाली लाइन इतना करने के बाद मैं यहाँ नीचे करवा देता हूँ, ठीक, ठीक है। तो ये तीनों एंगल आपके पास क्या हो गए, इक्वल हो गए। तो आप लिख सकते हो therefore angle A is equal to angle B is equal to angle C तो all three angles are equal to 60 degree. इसी इस क्वेश्चन में यही पूछा गया था आपको कि आपको इक्विलेटरल ट्राइंगल के अंदर ये आपको प्रूफ करने के लिए बोला गया था कि तीनों एंगल की वैल्यू कितनी आनी चाहिए, 60 डिग्री आनी चाहिए। आगे इक्वल, बस आप फर्दर लिख सकते हो हेंस प्रूव्ड। और इस तरह से आपका ये जो क्वेश्चन है 8 ये भी कंप्लीट हो गया और एक्सरसाइज ये भी कंप्लीट हो गया। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से क्लियर हो गई हो। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ आपको वीडियो कैसी लगी, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ नहीं हुआ, जो भी है आप नीचे कमेंट में जरूर लिखना। कोई डाउट है तो नीचे कमेंट में लिख के पूछ सकते हो। इसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहां आप अपने मैसेज के थ्रू मुझे बता सकते हो कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे देखना चाहते हो, किस चैप्टर की देखना चाहते हो, वो भी बता सकते हो। कोई डाउट है तो वो भी पूछ सकते हो, ठीक है। तो मुझे फॉलो कर लो, वीडियो को लाइक करना ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं ऐसी और वीडियो आपके लिए लेके आऊं। चैनल FRIENDS@PREPARATION को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन जरूर प्रेस करो ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.